मथुरा बार एसोसिएशन द्वारा एडवोकेट विजयपाल तोमर को बार की सदस्यता से निष्कासित कर दिया गया था, जिस पर बुधवार को बार एसोसिएशन मथुरा द्वारा जनरल हाउस बुलाया गया है। आइए बात करते हैं बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अजीत तेहरिया और सत्येंद्र कुमार परिहार से। उन्होंने एडवोकेट विजयपाल तोमर के निष्कासन पर क्या कुछ बोला है।
मथुरा की बार एसोसिएशन एक प्रतिष्ठित संस्था और इसी के इसके सदस्य सभी सम्मानीय सदस्य हैं। आ, लेकिन मथुरा की बार एसोसिएशन में कई चीज़ें ऐसी आती हैं कि अगर किसी मामले को लेकर अगर बार एसोसिएशन किसी अधिवक्ता को इसकी संस्था से निष्कासित करती है तो उसके लिए भी कई सारे प्रावधान होते हैं। तो इस वक्त हम आपको वो प्रकरण बता रहे हैं कि आज से करीब तीन वर्ष पूर्व, मैं समझता हूँ तीन वर्ष का समय होगा होगा, मथुरा के वरिष्ठ अधिवक्ता विजयपाल सिंह तोमर बार एसोसिएशन की संस्था से उनको निष्कासित कर दिया गया था। उसको लेकर जनरल हाउस आज बुलाया गया है कि क्या उनको फिर पुनः सदस्यता देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने हाईकोर्ट में अपील की थी। उस अपील के आधार पर मथुरा के जो बार एसोसिएशन के अध्यक्ष और सचिव द्वारा एक जनरल हाउस बुलाया गया और उस जनरल हाउस में आज क्या कुछ रहा है, क्या निर्णय रहा है, वो हम जान लेते हैं। सबसे पहले मैं अध्यक्ष जी अजीत तेरिया साहब से बात कर लेता हूँ। अध्यक्ष जी, क्या कुछ रहा आज के जनरल हाउस को लेकर, क्या क्यों जनरल हाउस आपने बुलाया और क्या निर्णय उसमें रहा?
बहुत ही संजीदा जनरल हाउस था और मैक्सिमम संख्या में हमारे यहाँ अधिवक्ता साथी मौजूद रहे। संक्षेप में प्रकरण बता दूँ, श्री विजयपाल सिंह तोमर को 2017-18 के दौरान मथुरा बार से निष्कासित किया गया था। बार के संविधान के तहत उस निष्कासन के विरुद्ध उन्हें जनरल हाउस मथुरा में अपनी अपील प्रस्तुत की करनी थी कि निष्कासन सही है या गलत है। उनके द्वारा कोई अपील जनरल हाउस में न करके सीधे सीधे ऑनरेबल हाई कोर्ट में रिट पिटीशन फ़ाइल किया गया। टू जजेज की बेंच ने उसको निस्तारित करते हुए खारिज किया और ये कहा कि आप अप्रोप्रिएट बॉडी के समक्ष अपना आवेदन प्रस्तुत करें। उसके बाद भी तोमर साहब ने जनरल हाउस के लिए प्रार्थना पत्र बार एसोसिएशन मथुरा में नहीं दिया, बल्कि आगरा में रजिस्ट्रार फर्म्स एंड चिट्स के यहाँ अपना आवेदन दिया। उन्हें, उन्होंने भी अभी ये निर्णय पारित किया कि इस निष्कासन के बिंदु को general house Mathura bar association तय करेगा, क्योंकि प्रावधान धारा 35 में है जो मथुरा बार का संविधान है। एक तो वो इशू था। दूसरा इशू इसमें ये था कि श्री अवधेश चौहान जी और श्री विशाल सिंह जी की रिजिम के समय श्री अवधेश चौहान जी ने कुछ संशोधन registrar chits and funds Agra के यहाँ प्रस्तुत किए थे कि ये हमने संविधान के लिए स्वीकृत किए हैं, जिसके विरुद्ध उन्हीं के सचिव विशाल सिंह द्वारा आपत्ति प्रस्तुत की गई थी कि ऐसा कोई हमारे यहाँ पास नहीं हुआ है।
और विशाल सिंह ने जनरल हाउस में भी स्वीकार किया कि कोई भी संविधान संशोधन श्री अवधेश चौहान जी के कार्यकाल में पारित नहीं हुआ था और न कोई सदस्यता की वापसी श्री विजयपाल सिंह की हुई थी। तो उस बिंदु का भी निस्तारण हुआ और हमने सद्भावी रूप से निर्णय लेते हुए, जैसा कि काफ़ी अधिवक्ताओं का ये मत था कि यदि विजयपाल सिंह कोई प्रार्थना पत्र देते हैं सद्भावी रूप से तो उनके निष्कासन पर पुनः विचार कर लिया जाए। तो जो अपील में 35 दिन का प्रावधान है, उसकी म्याद सीमा हमने बढ़ाते हुए आज के जनरल हाउस की भावनाओं के अनुसार दो माह कर दिया कि श्री विजयपाल सिंह तोमर दो माह में अपने निष्कासन के संबंध में अपना आवेदन प्रस्तुत कर दें, क्योंकि जाड़ुओं की छुट्टियाँ पड़ रही हैं तो पर्याप्त समय उनको दिया गया है और अगर उनका कोई प्रार्थना पत्र आता है तब उस पर सद्भावी रूप से विचार किया जाएगा और तब तक उनका जो भी आदेश है पूर्ववत निष्कासन के संबंध में वो यथावत रहेगा।
सचिव साहब, क्या कुछ कहना चाहेंगे आज के जनरल हाउस को लेकर और आगे जनरल हाउस की क्या रणनीति रहेगी इस मामले को लेकर?
देखिए, जनरल हाउस जो हमने आज कॉल किया था वो chit fund society Agra registrar के आदेश पर हमने किया था। उसमें सिर्फ ये दो बिंदु ही थे जो जनरल हाउस को डिसाइड करने थे, विजयपाल तोमर जी की बहाली, सदस्यता बहाली और अवधेश चौहान जी द्वारा किए गए संविधान संशोधन। काफ़ी वक्ताओं को अध्यक्ष जी ने और हमने सुना। बहुमत के आधार पर अध्यक्ष जी ने जो निर्णय दिया वो सिर्फ ये कि दो महीने में अगर विजयपाल तोमर अपना प्रत्यावेदन यहाँ बार में देते हैं कि उनकी सदस्यता बहाल की जाए तो उस पर सद्भावनापूर्वक विचार करके फिर आदेश किया जाएगा। जब तक उनकी सदस्यता जो निष्कासित में निलंबित है वो एज it is रहेगी।
यानी कि प्रार्थना पत्र अगर वो बार में देते हैं तो उस पर विचार होगा, अन्यथा जो उनका निष्कासन है वो बरकरार रहेगा बार की ओर से।
निश्चित तौर पर यही रहेगा। अगर वो प्रार्थना पत्र देते हैं तभी उस पर कोई विचार किया जाएगा, अन्यथा कोई विचार नहीं किया जाएगा।
धन्यवाद। आपने देखा कि मथुरा बार एसोसिएशन द्वारा एक जनरल हाउस बुलाया गया और जनरल हाउस इसलिए बुलाया गया है कि विजयपाल सिंह तोमर द्वारा चिट फंड सोसाइटी आगरा में उनकी अपील थी, उसके प्रतिजवाब में इन्होंने एक जनरल हाउस बुलाया और उस जनरल हाउस में जो अधिवक्ता हैं, जो सम्मानीय प्रतिष्ठित जो यहाँ के सदस्य हैं बार एसोसिएशन के, उन्होंने अपने विचार व्यक्त किए, जिसमें डिसाइड ये हुआ, इनका कहना है कि अधिकतम जिनके विचार, अधिवक्ताओं के जो विचार आए हैं वो ये है कि अगर विजयपाल सिंह तोमर जनरल हाउस में बाकायदा अपना प्रार्थना पत्र देते हैं, बार एसोसिएशन में अपना प्रार्थना पत्र देते हैं, तो वो उन पर विचार किया जाएगा कि उनका निष्कासन रहेगा या फिर उनको रद्द किया जाएगा निष्कासन को। तो ये आने वाला वक्त बता पाएगा। बहरहाल विजयपाल सिंह तोमर के को के निष्कासन को लेकर बार एसोसिएशन में फिर एक बार गतिविधियां तेज हैं। जनरल हाउस बुलाया गया है, उस जनरल हाउस पर ये विचार किया गया है कि वो अगर बार में अपना प्रार्थना पत्र देते हैं तो उनके निष्कासन पर विचार किया जाएगा। अब देखना होगा कि आने वाले समय में विजयपाल सिंह तोमर का निष्कासन बना रहता है या फिर वो रद्द होगा। न्यूज़ का पर्सन संतोष सिंह के साथ गोविंद भारद्वाज।